बहुजन समाज पार्टी का ग्राफ लगातार घट रहा है, इसलिए बहुजन समाज पार्टी के अध्यक्ष Mayawati अपने बेस वोटर को सहेजने के लिए वही पुरानी रणनीति पर काम कर रही है। Mayawati को अब बहुजन समाज पार्टी की अपने चार दशक पुराने नारे के साथ पुरानी कार्यशैली भी याद आ रही है। 2024 में लोकसभा चुनाव से पहले बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख Mayawati भी कांशीराम की तरह कार्यकर्ताओं और समाज के लोगों से मिलेगी। अगस्त से कैडर कैंप लग रहे हैं। मंडल स्तर के कुछ कैंपों में वो भी कार्यकर्ताओं से रूबरू होगी और लोकसभा चुनाव की तैयारी का मंत्र देगी। बहुजन समाज पार्टी ने 2007 में पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई थी। उसके बाद से पार्टी का जनाधार लगातार खिसकता जा रहा है। पिछले विधानसभा चुनाव में उसे महज एक सीट मिली। इस बार नगर निकाय चुनाव ज़ोर शोर से लड़ा, लेकिन इसमें भी वो 2017 में हासिल की हुई दो मेयर सीटें भी नहीं बचा पाई। वोट प्रतिशत 2022 के विधानसभा चुनाव में 13 प्रतिशत से नीचे आ गया। मेयर सीटों पर बहुजन समाज पार्टी का वोट प्रतिशत 12 प्रतिशत रहा। ऐसे में उसे सबसे ज़्यादा चिंता अपने बेस वोटर दलितों को सहेजने की है। इसके साथ पार्टी अति पिछड़ा और मुसलमानों को जोड़कर समीकरण साधना चाहती है। यही वजह है कि इस बार लोकसभा चुनाव से पहले बहुजन समाज पार्टी ने वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा, ये नारा दिया है। चार दशक पहले इन वर्गों के लिए ये नारा ही दिया गया था। पार्टी के शुरुआती दौर में नियमित कैडर कैंप होते थे। इनमें कार्यकर्ताओं को पार्टी की विचारधारा और कायदे कानूनों की ट्रेनिंग दी जाती थी। कांशीराम अक्सर इन कैडर कैंपों को संबोधित करते थे। इस बार अगस्त से पहले बूथ स्तर तक कमेटियों के गठन के निर्देश Mayawati ने दिए हैं। उसके बाद अगस्त से कैडर कैंप होने हैं। पार्टी सूत्रों का कहना है कि मंडल स्तर पर होने वाली कुछ कैडर बैठकों में बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख Mayawati भी रहेगी। इन कैडर कैंपों में जिला और सेक्टर स्तर तक के कार्यकर्ता शामिल होंगे। उसके बाद लोकसभा और विधानसभा स्तर पर कैंप आयोजित किए जाएँगे। उनमें बूथ स्तर तक के कार्यकर्ता शामिल होंगे। कार्यशैली में इस बदलाव की कई वजह है। एक समय था बहुजन समाज पार्टी में Mayawati के अलावा कई अन्य बड़े चेहरे भी थे। अब उस तरह के चेहरे पार्टी के पास नहीं बचे। पिछले चुनाव में लगातार हार के बाद पार्टी कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों की ओर से भी ये मांग उठ रही है कि बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख Mayawati घर और कार्यालय से बाहर निकल आए तो माहौल बदल सकता है। इस तरह ये बात भी लगातार उठती है कि भारतीय जनता पार्टी के बड़े से बड़े नेता हमेशा चुनावी मोड में रहते हैं। वहीं समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव ने भी कार्यकर्ता सम्मेलन और यात्राएँ शुरू कर दी है। इसे देखते हुए भी Mayawati को कार्यकर्ताओं के बीच जाने की ज़रूरत महसूस की जा रही है।